आजकल एक बच्चे का नाम सोशल मीडिया से लेकर हर जगह लोगों के जबान पर चढ़ा हुआ है। उसका एक वीडियो भी काफी तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें हम देख सकते हैं कि स्वामी रामभद्राचार्य उसे स्टेज से नीचे उतरने को कहते हैं। जी हाँ, सही सोचा आपने। नमस्कार, आप देख रहे हैं द न्यूज़ 15, मैं हूं शुभांगी और आज हम चर्चा कर रहे हैं बाल संत अभिनव अरोड़ा की। हाल ही में एक कार्यक्रम के दौरान स्वामी रामभद्राचार्य अभिनव अरोड़ा पर भड़क गए और उन्हें मंच से उतरने को भी कहा, जिसके बाद हम इस वीडियो में देख सकते हैं कि वहां पे मौजूद सेवादारों ने अभिनव को स्टेज से नीचे उतारा। जब से ये घटना सोशल मीडिया पर वायरल हुई है, उसके बाद से ही अभिनव को लोगों की तीखी प्रतिक्रिया झेलनी पड़ रही है। सिर्फ अभिनव ही नहीं, लोग अभिनव के माँ-बाप पर भी निशाना साध रहे हैं। आपको बता दें कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म Instagram पर तकरीबन 9 लाख लोग अभिनव को फॉलो करते हैं और अभिनव रोज Instagram पर रील्स और तस्वीरें शेयर करते हैं। पर जब से स्वामी रामभद्राचार्य के साथ उनकी वीडियो वायरल हुई है, तब से अभिनव सोशल मीडिया पर ट्रोल हो रहे हैं। इस घटना से पहले भी लोगों के नकारात्मक कमेंट अभिनव के पोस्ट पर आते ही थे। कभी कोई कमेंट करता था कि आज भी तू स्कूल नहीं गया, तो किसी ने लिखा है कि क्या जरूरत है पढ़ाई की, अब बाबा बन के कमाएगा। इसी बीच खबर ऐसी भी है कि अभिनव अरोड़ा के माँ-बाप को धमकियां मिल रही है। उनसे बोला जा रहा है कि अपने बच्चे को समझाए, वरना जल्द ही राधा रानी के पास भेज दिया जाएगा। इस बारे में अभिनव के वकील किसल्य पांडे ने एक न्यूज चैनल को बताया था। उनका कहना है कि हमें शक है कि ये सब योजनाबद्ध तरीके से किसी खास एजेंडे के तहत किया जा रहा है। पहले अभिनव के वीडियो को वायरल किया गया और अब उसके माँ-बाप को धमकियां आना किसी साजिश के तहत हो रहा है। जिसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि अभिनव के माँ-बाप के पास एक मैसेज आया है जिसमें लिखा हुआ है कि अपने लड़के को समझा लो वरना रील नहीं बना पाएगा। प्यार से समझा रहा हूँ, हम उसको जल्द ही राधा रानी के पास भेज देंगे। अगर अभिनव की बात करें तो 10 साल के अभिनव अरोड़ा को बाल संत कहा जाता है और वो भगवान कृष्ण के स्वयंभू भक्त है। उन्हें अक्सर सार्वजनिक कार्यक्रमों में भाग लेते और सोशल मीडिया पर आध्यात्मिक वीडियो शेयर करते हुए देखा जा सकता है। अभिनव को दिसंबर 2023 में नितिन गडकरी द्वारा भारत के सबसे कम उम्र के आध्यात्मिक वक्ता का अवार्ड भी दिया जा चुका है और वो सबसे कम उम्र के यूट्यूबर और प्रभावशाली व्यक्ति के रूप में भी जाने जाते हैं। श्री कृष्ण को छोटा भाई के रूप में पूजने वाले अभिनव मशहूर लेखक और टेड स्पीकर तरुण राज के बेटे हैं और बचपन से ही आध्यात्म की तरफ उनका रुझान रहा है। 10 साल के अभिनव ने कम उम्र में ही शास्त्रों और वेदों का ज्ञान ले लिया था। इस वक्त वो दिल्ली में रहते हैं और एक प्राइवेट स्कूल में 5वीं कक्षा में पढ़ते हैं। हाल ही में हुए इस पूरे घटना को लेकर अभिनव का कहना है कि जब से वीडियो वायरल हुई है तब से रोज 500 से 1000 फोन उनके पास आ रहे हैं। लोग उनके परिवार को टारगेट कर रहे हैं, उन्हें घर से निकलने से मना किया जा रहा है। उनका कहना है कि अब बात उनकी भक्ति पर भी आ गई है, लोग उनकी भक्ति को ही नकली बता रहे हैं।
ऐसे में अभिनव ने कहा कि कुछ यूट्यूबर्स के खिलाफ कार्रवाई भी की है जो उन्हें ट्रोल कर रहे हैं। साथ ही जब viral video पर दोनों पक्षों से बात हुई तब जहां एक तरफ स्वामी रामभद्राचार्य ने कहा कि वो मूर्ख लड़का है, उसको शिष्टता का ज्ञान नहीं है, तो वहीं अभिनव का कहना है कि स्टेज पर रामभद्राचार्य जी ने मुझे डांटा था, पर उसके बाद उन्होंने अपने रूम में बुलाकर मुझे आशीर्वाद भी दिया था। कार्यक्रम के समय मुझे मंच की गरिमा नहीं पता थी कि शांत रहना होता है। मैंने राम जी का जयकारा लगा दिया था, इससे मंच की गरिमा भंग हो गई। इसके बाद मैंने ऐसी गलती नहीं की और हर गलती आपको सीख देती है। अगर बाल संत अभिनव के डेली रूटीन की बात की जाए तो 10 साल के अभिनव का रूटीन हम सबसे काफी अलग है। मीडिया में दिए एक इंटरव्यू में अभिनव ने खुद बताया था कि उनके दिन की शुरुआत सुबह साढ़े तीन बजे होती है। वो ब्रह्म मुहूर्त में उठकर पहले माला जाप करते हैं, फिर चार बजे घर पर ही पूजा करते हैं, फिर साढ़े छह बजे तुलसी पूजा परिक्रमा कर अपने घर में विराजमान बाल गोपाल को भोग लगाकर साढ़े सात बजे स्कूल जाते हैं। इसके अलावा अगर अभिनव के फैन फॉलोइंग की बात करें तो काफी नामी लोग अभिनव को फॉलो करते हैं और उनके साथ फोटो भी खिंचवाते हैं। देश और दुनिया की बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहे द न्यूज़ 15। नमस्कार।